अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Chaal, जहां पर चट मंगनी और पट ब्याह की रस्में शुरू हो ही गई। मेहंदी का फंक्शन भी गुजर गया और सिकंदर बहुत अच्छे से नोट करता है कि रुबाब खुश नहीं, उसके चेहरे पर तो एक भी दफ़ा स्माइल नहीं आई, लेकिन फिर भी वो इस चीज़ को इग्नोर करता है और अपने फंक्शन को खूब इंजॉय करता है। मेहंदी के फंक्शन के बाद जब सब घर आए तो यहाँ पर रुबाब बहुत रोती है कि अचानक फ़र्रुख की कॉल आ जाती है और फ़र्रुख उसे बताने लगा कि मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया, मुझे मालूम पड़ा है तुम्हारे भाई और बाप ने ये सब कुछ किया। तो रुबाब कहने लगी ऐसा कुछ नहीं है, भला वो क्यों करेंगे, तुम्हें क्यों फंसाएंगे, उनका क्या मुफाद है। तो यहाँ पर फ़र्रुख उसे यकीन दिलवाने लगा, तुम सोचो तो सही, उनका ही तो मफाद है, वो तुम्हारी और मेरी शादी नहीं करवाना चाहते थे, इसलिए तो मुझे रास्ते से हटाने के लिए ये सब कुछ किया, तुम्हारे सामने मुझे बुरा बनाने के लिए ये सब कुछ किया। तुम सोचो उनके अलावा कौन कर सकता है। अब यहाँ पर फ़र्रुख ने जो इतनी दलीलें दी तो रुबाब को यकीन आ ही गया। गुस्से के आलम में भड़कते हुए अपने माँ बाप के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। आप लोगों को मैंने ऐसा नहीं समझा था, क्या किया आपने फ़र्रुख के साथ, उसे क्यों फंसवा दिया सिर्फ इसलिए कि मैं मोहब्बत करती हूँ उसे। तो माँ तो भड़क उठी, इसका मतलब ये है कि तुम अभी भी उसके साथ राब्ते में हो। तो रुबाब चीख उठी, हाँ हूँ मैं उसके साथ राब्ते में, शादी करना चाहती हूँ उसके साथ, और आप में से कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता मेरे साथ, उसको रिहा करवाएं, उसके केस को ख़त्म करवाइए, मैं उसी से शादी करूँगी। अगर किसी ने मुझसे ज़बरदस्ती की तो ये घर छोड़कर मैं जाने में एक मिनट नहीं लगाऊंगी। अब यहाँ पर बाप को तो बहुत गुस्सा आया कि बेटी इतनी खुदसर हो चुकी है। एक थप्पड़ रख कर बेटी के मुंह पर मारा और कहने लगे, अगर इस घर से निकलने की हिम्मत भी की ना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, जाओ अपने कमरे में बैठो जाकर। अब रुबाब यहाँ कमरे में तो आ गई, चीखने लगी, चिल्लाने लगी, चीज़ों को उठा उठा कर फेंकने लगी, लेकिन बाप को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो अब सिकंदर से ही इसकी शादी करेंगे। लेकिन ये फ़र्रुख है ना, थोड़ी देर के बाद फिर इसकी कॉल आ जाती है। हाँ रुबाब बताओ, अपने मामा बाबा से बात की तुमने, भाई से की, क्या कहते हैं वो? तो रुबाब रोते हुए कहने लगी, बहुत शर्मिंदा हूँ मैं, मैं नहीं जानती कि थी कि वो इस हद तक भी जा सकते हैं। तुम जानते हो मेरी शादी तय हो चुकी है, मेरा आज मेहंदी का फंक्शन था, अब कल मेरी बारात है, तुम बताओ मैं क्या करूँ? ऐसे में तो फ़र्रुख के हाथ से जो सोने की चिड़िया चली जाए कैसे बर्दाश्त कर सकता है। ऐसा कुछ नहीं होगा रुबाब, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तुम्हें स्टैंड लेना होगा। ऐसा करो, जैसे ही सब सो जाएं तुम जल्दी से भागकर मेरे पास आ जाओ, हम इकट्ठे निकाह कर लेंगे, फिर ये लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। रुबाब को भी यही सही लगा और वो फ़ोन रखते ही मौके की तलाश में है कि कैसे उसे मौका मिले और वो इस घर से भाग जाए। लेकिन शौकत भी इसी का बाप है, वो भी मोहब्बत में ये सब कुछ कर चुका है, सारे पेंतरे जानता है कि मोहब्बत में लोग कहाँ तक जा सकते हैं। इसलिए तो रुबाब यहाँ से निकलने में कामयाब नहीं हो सकती। बहुत जल्द हम रुबाब की शादी का फंक्शन भी देखेंगे जो कि सिकंदर के साथ ही हो रही होगी।
रुबाब रुखसत होकर अपनी ससुराल भी आएगी, बेशक वो सिकंदर को पसंद करती है या नहीं, उसके निकाह में तो आ ही जाएगी। इस तरह से फ़ारूक की तो दाल गलने वाली ही नहीं। लेकिन बारात के फंक्शन से पहले शौकत को लगा कि वो समी के घर दो दफ़ा जा चुका है, इखलाकन उसे अब समी को अपने घर इनवाइट करना चाहिए, क्योंकि नई नई दुश्मनी दोस्ती में बदली है, अब इतना तो करना ही चाहिए। तो वो समी की फैमिली को अपने घर इनवाइट करता है, जहाँ पर सारे आते हैं। तो जैसे ही सबीन को देखा शैला ने भड़क उठती है, बोला तुम यहाँ पर क्या करने आई हो, तुम्हें इनवाइट नहीं किया गया। तो यहाँ पर सबीन बहुत ही तहम्मुल से शैला से कहने लगी, तुम जानती हो कि मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ, अगर वक्त पर मैंने सब कुछ बता दिया होता तो यहाँ पर मैं होती ना होती, लेकिन आज तुम भी यहाँ पर ना होती। मैं सब कुछ जानती हूँ कैसे तुमने चाल चली और कैसे तुमने मुझे शौकत की ज़िंदगी से निकाला। बेहतरी इसी में है कि चुपचाप मुझे अंदर जाने दो। अब शैला तो कुछ नहीं कह सकी, सबीन को बस तकती रही, देखती रही कि इसने आज क्या बोल दिया। ऐसे सबीन तो इतराते हुए सबके बीच में बैठी चाय पी रही है और शौकत है कि उसकी नज़र सिर्फ सबीन पर टिकी है। वो चाहता है कि सबीन भी उसकी तरफ देखे ताकि वो मुस्कुराहट पास करते हुए उसे यकीन दिलवाए कि देखो आज भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तुम्हारी खातिर ये दुश्मनी दोस्ती में बदल दी मैंने। शहला शौकत की नज़रों को खूब अच्छे से देख रही है, नोट कर रही है, लेकिन है कुछ नहीं कर पाएगी।